देखे शुक्र है भगवान का कि जिस तरहां पुलिस को इल्ट्रीट किया जाता ना छोटे पर्दी पर कई बात बड़ा बुरा लगता है जी इनके लिए फैंक गॉड असल लाइफ में आप नहीं कर सकते पुलिस वालों ने जो डंडे बजाने थे ना तो पता लगता क्यों अब देख लीजिए कुंडली भागय में हमारी प्रीता पहले तो इन्होंने खुदी पुलिस को फोन करके बुलाया लेकिन जैसे ही पता लगा कि भाहिया इल्जाम तो खुद के पती पर लगने लगा है तो पुलिस को कहा कि देखो भाहिया घर का मामला है खुदी सुल प्रीता के सस्राल में पुलिस अरे तो इसमें नया क्या है कोई नई कहानी बता अरे बाबा ये तो मैं भी जानती हूँ कि इसमें कोई नई बात नहीं है लेकिन नई बात लाने की कोशिश की गई है जिसमें राइटर फिलहाल तो सफल बिलकुल भी नहीं हुए अब देखि प्रिता के कमरे से प्रॉपटी के पेपर्स गायब हो गये हैं हां तो वह तो पृथवी ने किया होगा न अरे हां वो बात दो है लेकिन क्या है न इस बार पृथवी ने करन को फसाने की साज़िश्की और फिर जब पुलिस आई तो पूरे कमरे की च्छान भीन की तब देखिए पृत्वी ने उल्लू बनाने के लिए पुलिस को क्या किया प्रॉपिटी के पेपर्स जिस फाइल में थे ना उस फाइल के अंदर अकबार छुपा कर पुलिस और प्रीता दोनों को गुमराह करने की कोशिश की अरे ने ने मैं अपनी का ब्लेंग पापस लेती हूँ अचली मुझे तो मेरे पेपर्स मिलने से मतलब था पेपर्स मिल गए हैं और करन के खिलाब मुझे कोई कम्प्लेट नहीं कर दे हैं इससे तो साफ पता चलता इंस्पेक्टर सर कि पेपर्स किछी और ने चुराए हैं और फोल्डर करन के कमने में छोड़ दिया ताकि शक करन पर चला जाए एक हैर प्रीता और प्रित्वी के बीच तो ये सब चलता ही रहेगा फिलहाल प्रीता को समझ में आ गया कि उसके साथ ये चोर पुलिस का खेल कौन खेल रहा है इसलिए तो जब उसे समझ में आया ना तब उसने पुलिस वाले को कह दिया के भाई अब तो तुम जाओ थाने मैं निपट लूँगी यहाँ पर जो होगा अब जब रपट लिखी है तो पुलिस कारवाही तो करेगी लेकिन पुलिस को उसने जो गोल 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 बाते सुनाई ना तो पुलिस वाले ने भी समझा के यहां रोकने से बहतर है के चलिए निकल लेते हैं अब मुद्धे की बात तो यह है के प्रॉपर्टी के पेपर्स अगर पृता-फट से नहीं ढूडेगी ना तब तो पृत्वी का पलरा भारी हो जाएगा और चाहकर भी प्रीता कुछ नहीं कर पाएगी तो भई प्रीता चलिए काम पर लग जाएए मुंबई से नेहा सावंत के साथ एबिपी न्यूज रिपोर्ट अब को रखे आगे कर लाएगा